गुजरात में लगातार मुश्ताधार वर्षा हो ही रही है जिससे रोजमर्रा के जीवन पर जबर्दस असर पड़ रहा है गंभीर असर डक्षिर और मध्य गुजरात में अधिक है हम आपको वलसाड लिये जलते हैं प्रभावत इलाकों में हेलिकॉप्टर के जरिये पीडितों को एक रेस्क्यू उप्रेशन उनके लिए चलाना पड़ा मौनसूनी आफ़त की सबसे बड़ी मार पड़ी है गुजरात पर सलाप कई इलाकों में कहर बर पा रहा है जिन्दगी बार के पानी में फ़सी है कहीं रेस्क्यू बोर्ट का सहारा है तो कहीं हेलिकॉप्टर से जिन्दग्यों को बचाने की मुहिम चलाई जा रही है चौपर से बचाव अभ्यान की ये तस्वीरें गुजरात के वलसाड से आई है जहां इस्तिती बेहत गमधीर हो चली है जिन इलाकों में रेस्क्यू बोर्ट तक पहुंसना नामुम्किन हो रहा है वहीं एंडियरेफ का राहत डायल हेलिकॉप्टर से पहुंच रहा है और लोगों की जिन्दगी बचा रहा है ड्रोन से ली गई वलसाड की ये तस्वीरे बता रही है कि हालात किस कदर बेकाबू है जिधर नज़र दोड़ाईए उधर पानी ही पारी नज़र आ रहा है उसी वलसाड की नई तस्वीर देखिए कच्चे मकान पानी में डूप चुके है वहार रहने वाले सुरक्षि ठिकाने पर जाने को वेबस है पानी इतना भरा है कि घरों के दर्वाजों गायब ही हो चुके है वलसाड गंभी रूप से प्रभावित जिलों में से एक है रैस्क्यूटी में अलग-अलग हिस्सों तक पहुँच चुकी है उनका एहम मकसद भसे लोगों को सुरक्षि ठिकानों तक पहुचाना है एक एक कर बचावदल लोगों को लाइफ से भी बोट से बहान निकाल रहा है आप गुजराद के नर्मदा से आई ये तस्वीर देखिए इतनी बारिश होई और ऐसा सितम तूटा कि रेनवी ट्रैक के नीचे से ही जमीन खिसक गई नर्मदा में मुसलधार बारिश ने मुसीवत बढ़ा दी है नदिया उफान पर है गरुडेश वर डैंप का हाल देखिए भारी बारिश के बार डैंप ओवरफ्लो हो चुका है अब एमदाबाद का हाल देख लिजी तमाम इलाकों का हाल समंदर जैसा हो गया है इतनी बारिश होई कि सिर्फ पानी ही पानी नजर आता है इस बारिश ने करोलों की संपत्ति को लुक्सान को जाया है कई गाड़ियां भी पानी में डूप चुती है इस वक्त हम मौझूद है शामल चौरा है के पास और यहां पे यह सोमेश्वर बिल्डिंग है यहां पे आप देख सकते हैं कि जो बेजमेंट में रखी हुई गाड़ी आ थी उसकी क्या हालत हुई है पूरा जो बेजमेंट है वो पूरा पानी से लबालब भरा हुआ है जो गाड़िया रहा पे पाक की गई थी वो गाडिया कुछ इस तरीके से पानी में तैर रही है इस वक्त ये द्रश्य एहंदबाद शहर के है यहाँ पे शहर के अंदर ही इतनी जादा बारिश हुई कि पूरा का पूरा बेजमेंट जो है वो यहाँ पे पानी से लबालब भरा हुआ है आप देख सकते हैं नीचे सारी दुकाने हैं इन दुकानों में लाखो करोडों का सामान होगा जो पूरी तरीके से पानी में बरबाद हो चुका है आप देख सकते हैं ये दूसरी गाड़ी है एक ही बिल्डिंग में ये दो गाड़िया यहाँ पे तैर रही है अब आपे एक इमारत के अंदर की तस्वीर भी देख लीजिए खुद बखोद गुजरात में मौन्सूनिक तबाही का अंदाजा हो जाएगा यह द्रश्य आम दबात की एक सोसाइटी का है जहां पे आप देख सकते हैं कि घर के अंदर पानी आ चुका है जिसके चलते जो पूरा सामान है वो बर्बाद हो चुका है आप देख सकते हैं किस तरीके से जो सोफा है वो यहां पे पानी के अंदर है साथी यह TV काबिनेट है वो भी पानी के अंदर है और यहां तक की बहार पूरा एक CD बना दी जई है घर के अंदर आने के लिए आज तक की टीम ने एहमतबाद के तमाम हिस्सों का जैसे लिया है परिमल इलाके में स्थेथ अंडर पास में भी इतना पानी भर गया कि यहां से गाड़ियों के आवज अहीं बंद करनी पड़ी आज भी कई इलाको में पानी भरा हुआ है और कई इंपोर्टेंट जो रास्ते है वो अभी भी बन पड़े हुए है मेरे ठीक पीछे ये परिमल अंडर फास है और तस्विरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहां पर अभी भी भारी पानी जमा हुआ है जिसके चलती ये पूरी जो सड़क है उसको बन कर दिया गया है आज सोमवार का दिन है तो आज लोग अपने घरों से निकले है कामकाच के लिए लेकिन जादा तर सड़के इस तरीके से पानी में डूबी हुई है जिसके वज़े से लोगों खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है अभी संकट की शुरुवात हुई है मौसम विभाग की माने तो अगले दो दिन यानि बुधवार तक गुजरात में भारी बारिश की आशंका है नर्मदा से नरेंद्र पेपरवाला और गोपी घंगर के साथ सारवक्तानिया एहमदबाद आस तक